दोस्तों, मैं अल्पना सरोज स्वागत करती हूँ आप सभी का swadisht bhojan चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको देसी मछली का बाल बनाना बताऊंगी। ये देसी मछली का अंडा आप कह लीजिए, और आपको इसे आज मैं फ्राईदार बनाना बताऊंगी और बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और ये देखिए दोस्तों, मैंने लिया है देसी मछली का अंडा, छोटी मछली का है, देसी मछली का, और बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आता है खाने में। ये देखिए, इस तरीके का छोटी मछली में निकलता है अंडे। जो देसी मछली होती है दोस्तों, वो इसी तरीके का अंडा होता है उनके पेट में। तो इसे हम धुल करके अच्छे साफ़ कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए, मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया चूल्हे पे। इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल जैसे गर्म होगा वैसे इसमें हम जीरा और कढ़ी पत्ता डाल देंगे। जैसे ये हल्के से फ्राई हो जाएंगे वैसे इसमें हम चार मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के इस तरीके का डाल देंगे और इनको हम लाल होने तक फ्राई करेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, तड़का अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो इसे हल्के से हम फ्राई कर लेंगे। अदरक मैंने थोड़ा ही डाला है दोस्तों, और लहसुन आप भर के डालिए इसमें, मतलब अच्छे से डालिए इसमें लहसुन। अब इसमें डाल देंगे नमक एक चम्मच भर के। अब इसमें दो टमाटर मीडियम साइज़ के काट के ऐड कर देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बाल। तो इनको हम अच्छे से मिला देते हैं, सारे मसाले बाल में अच्छे से मिला देते हैं और उनको अच्छे से लाल होने तक फ्राई करेंगे। वैसे तो दोस्तों machhali ke ande ki recipe और भी मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं। इसे मैंने तीन मिनट ढका था, खोलेंगे। तीन मिनट के बाद इसे हम पलट देंगे, दूसरी तरफ अच्छे से इसे लाल कर लेंगे। तो आप इसे अलट पलट के अच्छे से लाल कर लीजिए, क्योंकि चूल्हे की आंच आपको धीमी ही रखना है दोस्तों। अगर आप तेज़ आंच रखेंगे तो ये नीचे से जलने लगेंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। मीडियम आंच पे आपको इसे अच्छे से फ्राई करना है। अलट पलट के आपको अच्छे से फ्राई कर लेना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से अलट पलट के लाल कर लिया, फ्राई कर लिया है। ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है और ये अच्छे से पक भी गया दोस्तों, आपको दिख ही रहा होगा। अब इसे हम चूल्हे पर से उतार के नीचे रख लेंगे, फिर इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, देसी मछली का अंडा बनके तैयार है, फ्राईदार अच्छी तरीके से। आप इसे खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ मैंने सर्व कर लिया, इसे आपको स्वाद करके बताती हूँ कि ये बना किस तरीके का है। ये देखिए दोस्तों, खाते हैं तो बताते हैं कैसा लग रहा है खाने में। बहुत टेस्टी लग रहा है, अच्छा लग रहा है दोस्तों खाने में, बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए, खाइए दोस्तों। आप मुझे कमेंट में बताना नहीं भूलिएगा कि आप जो इस रेसिपी को बनाए थे बना कैसा था। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे आपको एक नई रेसिपी के साथ।